अपने आप को कि ऑस्ट्रेलियन मीडिया पचा नहीं पाया है। ऑस्ट्रेलिया के एक चैनल है फॉक्स क्रिकेट, जो कल से ही लगा हुआ है और कल से वो पहले पिच को लेकर भारत की बदनामी कर रहा था, फिर वो जो उस्मान ख्वाजा के डीआरएस को लेकर उन्होंने कई सवाल उठाए, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने कहानी डाली है अपने ट्विटर के जरिए, जिस पर उन्होंने इल्जाम लगाया है, शक दिखाया है रविंद्र जडेजा पर। ये देखिए, ये उनकी कहानी है। वो कह रहे हैं कि what did he give him, debate erupts over
दोस्तों फुल वीडियो आगे है गाइस, अगर आप देखना चाहते हैं तो 30 सेकेंड जो है आप स्किप कर कर देख सकते हैं गाइस। वन सेकेंड आपको बता दूं, फुल वीडियो आगे है, देखना चाहते हैं तो आप 30 सेकेंड स्किप कीजिए और वॉच कीजिए विक्रांत गुप्ता सर का reaction on India versus Australia का जो पहला टेस्ट मैच चला है डे वन के ऊपर, उसके ऊपर गाइस। तो 30 सेकेंड स्किप कीजिए और वॉच कीजिए, पसंद लाइक ज़रूर कीजिएगा। वंस अगेन आपको बता दूं गाइस, विक्रांत गुप्ता सर का reaction on India versus Australia का जो पहला टेस्ट मैच चला है डे वन के ऊपर, उसके ऊपर रिएक्शन गाइस। तो गाइस पहले वॉच कीजिए इस वीडियो को।
पिच को लेकर भारत की बदनामी कर रहा था, फिर वो जो उस्मान ख्वाजा के डीआरएस को लेकर उन्होंने कई सवाल उठाए, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने कहानी डाली है अपने ट्विटर के जरिए, जिस पर उन्होंने इल्जाम लगाया है, शक दिखाया है रविंद्र जडेजा पर। ये देखिए, ये उनकी कहानी है। वो कह रहे हैं कि what did he give him, debate erupts over interesting Jadeja moment during the first test match. अब ये 120 पांच आउट जब ऑस्ट्रेलिया का स्कोर था, उसकी वो विजुअल्स दिखाते हैं कि मोहम्मद सिराज, मोहम्मद सिराज ने रविंद्र जडेजा को क्या दिया, उनकी उंगली पर क्या लगाया, उनके हाथ पर क्या लगाया, और क्या रविंद्र जडेजा ने उसके बाद उस सब्सटेंस को गेंद पर अप्लाई किया है। आप जानते हैं ये बॉल टैंपरिंग होती है। अगर आप कोई भी एक्सटर्नल चीज लगाते हैं गेंद पर तो उसको बॉल टैंपरिंग कहा जाता है। वैसे तो ऑस्ट्रेलियंस ने किया ही था, आपको याद होगा वो सैंड पेपर गेट, जहां पर तीन ऑस्ट्रेलियन प्लेयरों को उसके बाद बैन भी किया गया था, जब इन्होंने कप्तान स्टीव स्मिथ और डेविड वार्नर ने भी ये चीज की थी साउथ अफ्रीका में। लेकिन आज उन्होंने पहले दिन, जहां ऑस्ट्रेलिया ने सिर्फ 177 रन बनाए हैं, जवाब में भारत 77 फॉर 1 है, उन्होंने पहले दिन तीन बड़े विवाद खड़े किए। फॉक्स क्रिकेट ये ऑस्ट्रेलिया का चैनल है और इन्होंने पहले तो पिच को लेकर बहुत बदनामी की, दूसरा उन्होंने जो डीआरएस डिसीजन था उसको लेकर बड़ी बदनामी की, और शाम होते होते उन्होंने सीधा ये सवाल उठा दिया कि कहीं रविंद्र जडेजा और मोहम्मद सिराज मिलकर बॉल टैंपरिंग तो नहीं कर रहे थे। मैं आपको पूरी कहानी पहले एक्सप्लेन करता हूं और फिर यह भी आपको बताऊंगा कि भारतीय टीम मैनेजमेंट ने क्या कहा है, इसका जवाब क्या दिया है। हालांकि अगेन उनसे आधिकारिक तौर पर तो किसी ने पूछा नहीं है, ऑस्ट्रेलियन टीम ने तो ये कंप्लेंट की नहीं है, ना ही मैच रेफरी ने पूछा है, लेकिन चूंकि ये ऑस्ट्रेलियन मीडिया ने इसको इतना उठा दिया है और इसमें टिम पेन ने ट्वीट किया, इसमें इंग्लैंड के फॉर्मर कैप्टन माइकल वॉन ने भी ट्वीट किया। दरअसल ये जो इंटरेस्टिंग लफ्ज था इन दोनों ने ही इस्तेमाल किया था। तो अब जवाब हम दे देते हैं। पहले तो मैं आपको बताता हूं हुआ क्या, ये पूरी कहानी आप पढ़ सकते हैं।
कि जी a debate has erupted after vision of a questionable moment was spotted during the first innings. ये सब बता रहे हैं कि जी former Australian captain Tim Paine was among those to take note of what Jadeja was doing. तो उसमें यह हुआ था, ये आपको मैं पूरा दिखा देता हूं। टिम पेन से किसी ने पूछा ये विजुअल दिखा के, और टिम पेन ने कहा इंटरेस्टिंग, और थोड़ी देर बाद जब टिम पेन का इंटरेस्टिंग वाला कोट आ गया तो माइकल वॉन उस पर कहते हैं what is it he is putting on his spinning finger, never ever seen this. अब दरअसल हुआ क्या था, आ, अगर ये रविंद्र जडेजा, रविंद्र जडेजा उनको मोहम्मद सिराज मिलने आते हैं, आ, जय जरा एक मिनट आप आएंगे, फर्ज कीजिए जय जो है ये है मोहम्मद सिराज, आप इधर आइए, तो आप अपना, आ, आप मेरे पास आए, ऐसे ऐसे लेकर आए आप। सो इन्होंने यहां पर कुछ हाथ पर लगाया हुआ है और जडेजा ने ऐसे ऐसे करके ये लिया और एक अपनी उंगली पर लगाया, और उसके बाद उन्होंने उंगली को खींचना भी शुरू किया, उंगली को ऐसे ऐसे करके उन्होंने थोड़ा सा रब करना शुरू किया, उंगली को मसाज करना शुरू किया, और <coughs> आधा वक्त गेंद दूसरे हाथ में थी। ऐसा कोई वीडियो नहीं है कि उन्होंने वो चीज गेंद पर लगाई हो उस वक्त। तो उसके बाद वो अपनी फिंगर को स्ट्रेच भी कर रहे थे और फील्ड सेट कर रहे थे। अब इंडियन टीम मैनेजमेंट यह कहती है कि रविंद्र जडेजा ने पेन रिलीविंग ऑइंटमेंट, जो दर्द दूर करने की दवा होती है, पेन रिलीवर जो होती है, वो लगाई थी। स्पिनर्स आपको पता ही है, जब ज्यादा लंबा स्पेल करते हैं तो स्पिनिंग फिंगर्स, क्योंकि उनका ये स्पिनिंग हैंड है, तो उनकी जो उंगलियां हैं, जो उनकी फिंगर्स हैं, वो सोर हो जाती हैं, यानी कि उसमें आ, आपको दर्द महसूस होती है, उसमें थकान महसूस होती है। और कई बार ऐसा होता है कि वो उस पर वो ऑइंटमेंट लगाते हैं, जैसे आ, उससे थोड़ी सी पेन कम हो जाए। उसके बाद अब सवाल यह है कि हाँ, अगर उस पर वो आ, वो है ऑइंटमेंट है और उसको आप गेंद से करते हो तो गेंद इंपैक्ट हो सकती है, लेकिन गेंद चेक भी होती है वक्त वक्त पे। और आजकल कोई टीम इतनी बेवकूफ नहीं होती कि वो एक टेस्ट मैच में सरेआम गेंद पर कोई आउटसाइड सब्सटेंस लगा रही हो। दूसरी बात, इंडिया ये क्यों चाहेगा कि बॉल रिवर्स स्विंग के लिए टैंपरिंग की जाए उस विकेट पे जो आप कह रहे हो कि स्पिनर के लिए बनी है, उस विकेट पे जहां पे स्पिनर्स ने विकेटें ली हैं। तो ये फिलहाल टीम मैनेजमेंट, भारतीय टीम मैनेजमेंट ने ये कहा है कि रविंद्र जडेजा अपने आ, उंगली पर जो उनकी स्पिनिंग फिंगर थी, और वो उसमें वीडियो में दिखता भी है, उसमें जो लगा रहे हैं वो दवा लगा रहे हैं, ऑइंटमेंट लगा रहे हैं, ताकि जो सोर फिंगर होती है उसका थोड़ा सा वो उनको रिलीफ मिले। तो ये ऑस्ट्रेलियन मीडिया, ये दरअसल आज पहला ही दिन है, पहला ही दिन है और आप देखेंगे फॉक्स क्रिकेट या फिर जो बाकी उनके आ, मीडिया है जो हमेशा उनको ट्वेल्थ मैन कहा जाता है उस टीम का, वो आएंगे और आ, वो जानते हैं कि अगर उनकी टीम खेल के मैदान में 19 रह गई तो वो प्रेस बॉक्स में बैठकर 20 बनने की कोशिश करेंगे। और यह हमेशा होता है। एक वक्त था जब भारत की टीम वहां जाया करती थी ऑस्ट्रेलिया में तो मीडिया खाने को पड़ता था। मुझे अभी भी याद है 2007-8 में जब भारत की टीम पहुंची है मेलबर्न एयरपोर्ट पे, अनिल कुंबले कप्तान थे, तो पहला सवाल जो अनिल कुंबले से पूछा गया था, अभी टीम सिर्फ लैंड हुई है, कि आपकी टीम तो शॉर्ट पिच बॉलिंग नहीं खेल सकती। जबकि उससे पहले 2003-4 में भारत की टीम वहां पर एक-एक सीरीज ड्रॉ करा के आई थी। तो ये तमाम <coughs> सॉरी तरह की चीजें होती हैं, लेकिन ये शायद फॉक्स कल से लगा हुआ था। पहले उन्होंने पिच को डिसग्रेस बताया, फिर उन्होंने डीआरएस को डिसग्रेस बताया और अब उन्होंने रविंद्र जडेजा और मोहम्मद सिराज पर भी ये देखिए सवाल खड़ा कर दिया। लेकिन जैसे मैं आपको स्पोर्ट्स तक पे बता रहा हूं, ये राहुल रावत हमारे जो रिपोर्टर हैं, जो संवाददाता है नागपुर में, ये उनकी इंफॉर्मेशन है और राहुल भी आपको एक सेपरेट वीडियो करके दे, देंगे जिसमें वो पूरी की पूरी कहानी आपको बताएंगे कि भारतीय टीम मैनेजमेंट क्या कह रही है। तो फिलहाल ये विवाद जरूर खड़ा हुआ है, लेकिन स्पोर्ट्स तक पर हम ऑफिशियली आपको बता सकते हैं कि भारतीय टीम का यह कहना है कि रविंद्र जडेजा ने पेन रिलीविंग ऑइंटमेंट अपनी फिंगर पर लगाई थी। खबरें आती रहेंगी, ये सीरीज जो है वो ये जलजला बनने जा रहा है, ये बनेगा ही बनेगा। मैदान में पता नहीं ऑस्ट्रेलिया मुकाबला करे ना करे, लेकिन मैदान के बाहर जो उनके ट्वेल्थ मैन है, उनका मीडिया है, वो जरूर सवाल उठाता रहेगा। तो आपको ये खबरें मिलती रहेंगी। आप बस स्पोर्ट्स तक को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी बजा डालिए।
जब आप।